अस्सलाम वालेकुम। अब दिल इतना भर गया है। कि सोशल मीडिया से भी किनारा कशी इख्तियार कर रहा हूँ और सियासत से भी, क्योंकि हम बड़े कमज़ोर लोग हैं। यहाँ बड़े बनों, बड़ों की कोई सुनवाई नहीं हो रही तो हमारा तो पूछने वाला भी कोई नहीं होगा तो उसका फ़ायदा नहीं है। फिर बोलने का अगर कुछ फ़ायदा हो तो आदमी बोले, जब बोलने का कुछ फ़ायदा ही नहीं है तो फिर आदमी उसका फ़ायदा नहीं है। <clears throat> तो आगे से वीलाग का भी शौक़ ख़त्म हो गया है और फेसबुक का भी शौक़ ख़त्म हो गया है। जो चैनल मोनिटाइज़ किया था, चैनल मोनिटाइज़ का मतलब क्या है वो भी समझ में आ गया है। चैनल चलते किस तरह है वो भी समझ में आ गया है, मगर अब चलाना नहीं है। जिस चीज़ का कोई फ़ायदा भी ना हो और वो गले की हड्डी बने तो उसको फेंकना ही बेहतर है। मैं ये बड़े बड़ी सोच विचार के बाद मैंने, क्योंकि बाद अभी तो चैनल बिल्कुल ब्लॉक किया हुआ है, ना उसके व्यू बढ़ते हैं और लाइक <laughs> बीस खड़े होते हैं, फिर देखते हैं दस रह गए हैं, फिर दस देखते हैं, फिर पाँच रह गए हैं। इसी तरह व्यू जो है वो हमारे तो बहुत ज़्यादा नहीं होते, तीन सौ खड़े होते हैं, तीन सौ को फिर देखते हैं डेढ़ सौ पे आ गए हैं, डेढ़ सौ सौ पे आ गए हैं। और आज एक वीडियो देखी है जिसके व्यू सिर्फ सात पे आ गए हैं। तो ऐसे खून जलाने वाली बात है, दोस्त भी देखते हैं और हमें भी उसके व्यू नहीं मिलते, तो फिर उस काम में क्या ऐसे अटके रहना फ़ायदा नहीं है।
फ़ायदा भी नहीं है और असर भी नहीं है। और दूसरी चीज़ें हमें समझ नहीं आ रही। आज फिर कल रात को पता लगा कि इमरान रियाज ख़ान को फिर गिरफ़्तार कर लिया गया है। अच्छा गिरफ़्तार करने से अब ये जो यूट्यूबर को पकड़ लेते हैं, उसका चैनल बंद हो जाता है, उसकी जितनी ये डॉलर भी तो पाकिस्तान में आ रहे हैं तो इन डॉलरों का भी नुकसान होता है। बहरहाल वो हर किसी का अपना मामला है, हमें उन चीज़ों से कोई सरोकार नहीं है। तो अब रेस्ट भी हो गया, उम्रा भी हो गया, हम मज़दूरी की तरफ़ तवज्जो देते हैं, अपने बच्चों की तरफ़ तवज्जो देते हैं। इस तरह तवज्जो देते हैं कि हमारा खाना चलता रहे, हमारे खाने में रुकावट ना आए और कुछ जमा कर लें कि जिस तरह मुल्क के हालात होते जा रहे हैं, अल्लाह ना करे कोई ऐसी चीज़ें हों जिसकी खाने में भी दुश्वारी हो, क्योंकि आगे जाके दिन ब दिन <clears throat> बहुत मुश्किल हालात आते जा रहे हैं। मुश्किल हालात इस तरह आते जा रहे हैं कि हर घर में एक बुज़ुर्ग होता है और उसकी माने जाने वाली बात तो नहीं है, मगर जिनके नाम पे प्रॉपर्टी होती है तो उसकी बच्चे मानते हैं कि यार अगर मैं इसकी नहीं मानूँगा तो ये कल को ऐसा ना हो कि मुझे हिस्सा ही ना मिले, सिर्फ़ इस नौइयत पे। और दूसरी चीज़ ये होती है, एक घर में जब छः सात बुज़ुर्ग हो जाए ना, अब मैं ये अपने मुल्क की हालात पे नज़र डाल के उसकी बात कर रहा हूँ, उन लफ्ज़ों में तो मैं बयान नहीं कर सकता, तो इस तरह बयान कर रहा हूँ कि एक घर में जब छः सात बुज़ुर्ग हो जाएं और अपना हर बंदा अपनी मनवाने की कोशिश करे, तो जो उनके पीछे चलने वाले और उनके पीछे खाने वाले, वैसे तो अल्लाह की ज़ात देती है, मगर ये वसीले भी अल्लाह ने ही बनाए होते हैं।
तो जब बुज़ुर्ग छः सात बुज़ुर्ग होंगे तो हर बंदा अगर अपनी मर्ज़ी करेगा तो फिर बच्चों पे मनफी असरात पड़ना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह हमारे मुल्क का हाल है कि जो असरात अवाम पे पड़ रहे हैं, वो कोई अच्छी बात नहीं है। क्योंकि ये जो कुछ हो रहा है, इसके मनफी असरात अवाम पे पड़ रहे हैं और ख़ास तौर पे नौजवानों पे पड़ रहे हैं। और नौजवान दिन ब दिन या तो उनको गलतियों पे मजबूर किया जाता है या वो गलतियाँ करते हैं, ये अल्लाह की ज़ात जानती है, अल्लाह पे छोड़ते हैं। मगर कुछ चीज़ें मनाजरा कह लें, मनाजरे की सूरत में अगर आप देखें तो बांग्लादेश जब पाकिस्तान से अलहदा हुआ तो उसके पास क्या था? पाकिस्तान के मुकाबले में तो उसके पास कुछ नहीं था। आज बांग्लादेश हमसे बहुत आगे निकल गया, इंडिया हमसे आगे निकल गया। और बिजली का जो मैं मुवाज़ना कर रहा था तो अफ़गानिस्तान ने भी हमें पीछे छोड़ दिया है, जो जब से बना है, जंग की हालत में है, मगर हम उससे भी पीछे चले गए हैं। तिरपन रुपये यूनिट, अब तो यकीन करें कि लाइट ऑन करने को भी दिल नहीं करता कि यार लाइटें बंद कर दो, दिन में तो कोई लाइट नहीं जलाओ। बाज़ जगह दीवारें काट के रोशनदान बना रहे हैं, यार रोशनी आएगी, लाइट ना जलानी पड़े। तो अल्लाह पाक जो <clears throat> घर के बुज़ुर्ग हैं, उन्हें तौफीक दे कि वो घर पे नज़रसानी करें। मेरे कहने का मकसद, इस मुल्क में जो बड़े हैं, हम तो दुआएँ मांग मांग के भी मरने वाले हो गए हैं। अल्लाह पाक अगर हमारी दुआ कबूल कर ले तो अब तलफ़्फ़ुज़ भी गलत इस्तेमाल नहीं करते। जिस तरह दहशत फैलाई हुई है कि उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो गई, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो गई, तो अल्लाह बेहतरी करेगा, मगर जो कुछ हो रहा है ये ठीक नहीं है। पाकिस्तान ज़िंदाबाद, अल्लाह पाक हम सब का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।